नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Swara Unacademy Classes में। देखिए, इसमें आज का जो हमारा वीडियो है उसमें एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है, ट्रेनिंग के लिए नोटिफिकेशन जारी हुआ है। ये Uttar Pradesh State Medical Faculty की तरफ से है और उसके एकेडमिक सेशन 2020 और 21 के लिए है। इसमें कौन-कौन से कोर्सेज होते हैं, इसकी लास्ट डेट क्या है, स्टार्टिंग डेट क्या है, इसके क्या फ़ायदे हैं, इन सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे आज इस वीडियो में। तो आइए शुरू करते हैं पह-, सबसे पहले नोटिफिकेशन से। और अगर आप उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और इसी तरह की महत्वपूर्ण खबरों से रूबरू होना चाहते हैं लगातार कि आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिलता रहे, तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है आज के इस न्यूज़पेपर में और बाकी सब जगहों पर, देखिए इसमें बताया गया है कि Uttar Pradesh State Medical Faculty, अ, की तरफ से है। कहा गया कि विभाग विभिन्न शासकीय और निजी प्रशिक्षण केंद्रों में पैरामेडिकल्स प्रशिक्षणों तथा L T, X-ray, radiotherapy, pharmacy एवं के जी एम यू द्वारा संचालित डिप्लोमा प्रशिक्षण में प्रवेश हेतु सत्र के लिए आवेदन ऑनलाइन की जो तिथि है उससे आमंत्रित किए जाते हैं। और पूर्व की भांति ही इसमें प्रवेश का आधार जो रहेगा, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि 10वीं और 12वीं के जो मार्क्स होते हैं उन्हीं को इसमें ऐड किया जाता है, उसी के प्राप्तांकों के आधार पर ही इसकी मेरिट बनाई जाती है। तो ये चीज़ आपकी समझ में आ गई होगी। अब देखिए किस वेबसाइट पर आपको मिलेगी, तो ये वेबसाइट आपको यहाँ पर मेंशन की गई है UPSMFAC.org, यानी Uttar Pradesh State Medical Faculty dot O R G. ये इसकी जो है वेबसाइट है, इसी पर पूरी डिटेल आपको मिलेगी। जब फॉर्म ओपनिंग डेट आप देख सकते हैं इसमें मेंशन की गई है 30 अक्टूबर, और जो लास्ट डेट मेंशन की गई है वो 21 नवंबर मेंशन की गई है। तो आइए देखते हैं इसके बारे में कि कौन-कौन से कोर्सेज हो सकते हैं। यानी इसमें 13 कोर्सेज आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे होंगे कि diploma in lab technicians, diploma in x-ray technicians, radiotherapy technicians, pharmacy technicians and optometry. तो इस तरीके से जो है ओटी टेक्नीशियंस है, कार्डियोलॉजी है, डायलिसिस है, सिटी स्कैन है, डिप्लोमा इन सैनिटेशंस है, एमआरआई टेक्नीशियंस है, diploma in technician and trauma care technicians है। तो ये 13 कोर्सेज जो हैं आपको इसके अंदर मिलेंगे, यानी courses covered by UPSMFAC के थ्रू है। अब देखिए इसकी जो एलिजिबिलिटी है उसके बारे में आइए थोड़ा सा समझ लेते हैं कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या है कि इसका जो कोर्सेज है आप देख सकते हैं, एज लिमिट इसमें मेंशन की गई है कि इसी के बीच में होनी चाहिए, 13 इयर्स का होना चाहिए कैंडिडेट। और एज रिलैक्सेशन जो कोर्स कैटेगरी के अकॉर्डिंग मिलते हैं वो हो गए। और कैंडिडेट क्या जो है, जो बोर्ड एग्ज़ाम्स हों वो किसी भी स्टेट गवर्नमेंट के थ्रू जो बोर्ड्स हैं वो या तो सेंट्रल यानी सीबीएसई या यूपी बोर्ड या जो भी अदर स्टेट्स के हैं तो उनके थ्रू हैं। और बाकी सब्जेक्ट्स कौन से वो आपके पास होने चाहिए, इंटरमीडिएट में आप देख सकते हैं कि आपके पास फिजिक्स होनी चाहिए, केमिस्ट्री होनी चाहिए, या तो ये कॉम्बिनेशन हो, या जैसे क्या है पीसीएम ग्रुप कह सकते हैं आप, पीसीएम ग्रुप हो सकता है, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स हो सकती है आपके पास, या फिर फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी हो सकती है, यानी या तो आप बायो ग्रुप से हों या मैथ्स ग्रुप से हों, और ये सब्जेक्ट्स आपके पास अगर हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ये चीज़ जो छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी वो आप तक पहुंचानी थी। उम्मीद करता हूँ ये आपको वीडियो अच्छा लगा होगा और आपके लिए यूज़फुल भी होगा। अगर ये आपको अच्छा लगा और यूज़फुल नज़र आया तो आप इसे जो है आगे भी शेयर करिए, फॉरवर्ड करिए, लोगों को बताइए, जिससे वो सभी लोग 30 तारीख से इस वेबसाइट के ऊपर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकें और अपनी मेरिट के अकॉर्डिंग एडमिशन ले सकें अपने पसंदीदा कोर्स के अंतर्गत, चाहे वो रेडियोथेरेपी हो या एलटी हो, या वो यानी एलटी का मतलब यहाँ लैब टेक्नीशियन से है, या एक्सरे हो या रेडियोथेरेपी, फार्मेसी, कोई भी। तो आप सभी लोग समझ गए होंगे कि ये कितना महत्वपूर्ण वीडियो है आप सभी लोगों के लिए। इसी के साथ विदा लेते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में। आप लाइक और सब्सक्राइब और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।